लेबनान की राजधानी में जबरदस्त बम धमाका, 78 लोगों की मौत, 4000 से ज्यादा लोग हुए घायल। नदी में डूबकर 12 साल के बच्चे की हुई मौत, शव दूसरे दिन नदी से की गई बरामद। Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। मैं Islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. लेबनान की राजधानी Beirut मंगलवार को बम धमाके से दहल गया। ये धमाका इतना ज़बरदस्त था कि 78 लोगों की मौत हो गई, लगभग 4000 से ज़्यादा लोग घायल हैं। स्थानीय टीवी चैनलों के अनुसार धमाका Beirut के बंदरगाह पर हुआ है और इसका असर 24 किलोमीटर के दायरे में हुआ है। सन्न कर देने वाली ये तस्वीरें लेबनान की है। इससे पहले शायद ही कभी आपने इस तरह का बम धमाके की तस्वीर देखी होगी। आग के गुम्बार के साथ सैकड़ों मीटर ऊंची ये धुएं की गुम्बार देखी जा सकती है। धमाके के बाद पूरे शहर में अफरा तफरी मच गई और कई इमारतें धमाके में ध्वस्त हो गई हैं, तो कई गाड़ियों को भी नुकसान हुआ है, मगर अभी तक ये साफ नहीं हो पाया है कि ये धमाका कैसे हुआ है। वहीं लेबनान के स्वास्थ्य मंत्री हमद हसन ने बताया है कि धमाके में काफ़ी नुकसान हुआ है, जिसका आकलन अभी नहीं किया जा सकता है। वहीं लेबनान की सरकारी न्यूज एजेंसी के मुताबिक बंदरगाह पर एक गोदाम में ये धमाका हुआ है, मगर गोदाम में कैसे ये धमाका हुआ, क्या इस गोदाम में रखा था जिससे विस्फोट हुआ, इसका पता अभी लगाया जा रहा है। वहीं दूसरी खबर उत्तर प्रदेश के Basti जिले के कलवारी थाना अंतर्गत चरकैला की है, जहां चरकैला निवासी इस्लाम इदरीसी का पुत्र यूसुफ इदरीसी 12 वर्षीय की नदी में डूबने से दर्दनाक मौत हो गई है। इस्लाम अपने दो बेटों के साथ मछली मारने के लिए घाघरा नदी के किनारे गया था और उसी दौरान यूसुफ नदी में नहाने लगा। नदी का पानी तेजी से बढ़ रहा था और यूसुफ उसी समय नहाते वक्त गहरे पानी में चला गया और डूब गया। घटना मंगलवार की दोपहर की है और घंटों शव की तलाश नदी में जारी रहा, मगर शव नहीं मिला। बेटे के डूबकर मौत होने के गम में रात भर पिता इस्लाम और उनकी पत्नी नदी के किनारे बैठे रहे और बुधवार की सुबह जब नदी के एक किनारे पर शव दिखाई दिया तब जाकर शव को बाहर निकाला गया। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। बताया जा रहा है कि परिवार लॉकडाउन में मछली बेचकर अपना गुजर बसर कर रहा था, मगर अब यूसुफ की मौत के बाद परिवार पर गमों का पहाड़ टूट गया है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.